नमस्का फ्रेंड्स आरस ग्यान यूट्यू चैनल में आपका हरदिक श्वागत जैसे अब देख रहें कंप्यूटर स्क्रीन पर नीट नैसनल इलिजिबिल्टी का मिंट्रेंस टेस्ट न्यू रजिस्टेशन रजिस्टेशन को कैसे करना है नीट फॉर्म को कैसे फिल करना है विदाव मिश्टेक के इस वीडियो में जानेंगे पूरा प्रोसेस यहां देखिए इस्ट्रक्शन दिए गए हैं इन्हें रीड और र कर दिएप्तफिश का नाम इहीं जो नाम आफको डालना है अपनी हाइ स्कूल मार्शीट के अकॉर्डिंग डालना है और हाइ स्कूल की मारशीट और आधार कार्ट की डिटेल को शेम करा लेना चाहिए जिस्से की एक्जाम में आपको प्रॉब्लम्स न हो तो सिंबलियां आपने जो है हाई स्कूल दिमारशिर से नाम टाइप करेंगे और उसके बाद जो है पिता फादर्स नेम का नाम यहाँ डालेंगे उसका मधर्स नेम हाई स्कूल की मार्शीर के कॉर्डिंग जम देती आपकी जो भी है यहां से आप फिल करेंगे इसकी साहेता से इस प्रकार से आप जो है अपनी डेटर पर डालेंगे हाँ पर कि लिंक का चैन करेंगे मेल फीमिल है नेशनल्टी को यहां पर स्लेट कर लेते हैं उसके प्याद प्रकार प्रकार आपको पास क्या है क्लास 12 एडमिड कार्ड है यह फिर एक्सन कार्ड है पूटर आडी कार्ड पासपोर्ट आसन कार्ड बैंक पासवर्ट एनि अधा जो वैल कर रहे हैं तो बिलेज अपना जो भी एड्रस आपके अधार कार्ड में यहां पर टाइप करेंगे उसके बाद लोकल्टी डालेंगे स्थानियता लोकल्टी डाल देंगे कंट्री को यहां स्लर कर लेते हैं और स्टेट जिस भी स्टेट से आप ब्लॉंग कर रहे हैं उस एक्टिव होनी चाहिए चूंकि जो वेरिफिकेशन होगा वो इमेल और मॉवाइल के माध्यम से कंफर्मेशन किया जाता है तो यह दोनों एक्टिव होना और जरूर होना चाहिए जिससी कोई आपको समस्चान नहों एड्रेस हैं तो आप अलग-अलग फिल कर सकते हैं यहा पर डाल सकते हैं सीकिवर्डी कुश्चन में आप कुछ भी स्लाइक कर सकते हैं के बल्सक्योरी कुश्चन के लिए ही यह कुश्चन यूज किया जाता है तो यहां पर जैसे वाड़ेज और फैब्रेट बुक है तो यहां पर अपना मैहत है इंगली से जो भी आपको फिरू बोटम साइज में जो है कुछ पैरामीटर्स दी होते जिन पर हमें नंबर वाई नंबर जो ट्रिक करना होता है और डेटेल्स को चेक कर लेना होता है सत्यापित की जाने वाली बिबरल चेकलिस्ट पर्टिकुलर्स चेकलिस्ट टूबी वेरिफाइड यहां पर सभी पर टिक कर देंगे और डेटेल्स को आपने पहले अच्छे से कर लिया होगा सम्मिट एंड सेंड ओटिपी जैसे किलिक करेंगे तो आपके मुवाइल पर एक ओटिपी आएगा जिससे की मुवाइल लंबर को वेरिफाइड किया जाएगा आपको क्या करना है complete application form पर क्लिक करना होगा यहां आप देख सकते हैं एक और नया स्टेप आपके सामने परस्ट्र डिटेल यहां पर open होगा तो कुछ डिटेल से पहले से ही registration की होते हैं यहां पर आप देख सकते हैं और जो यहां पर केंदर सासित प्रदेश से अपने परिच्छा तुनकीड़ी बार्मी या फिर राज सरकार से की है तो उसके साफ से आप स्टेट को यहां पर स्लै कर लेते हैं और जो category है वो यहां पर देख सकते जनरल से स्टी जनरल इडबलो से यह आपके पास है तो अब लगाएंगे नहीं है तो जनरल करेंगे और एदियोंको का यहां पर करेंगे यहां पर यह फिन्डो करेंगे आपने पर कॉरिकर करेंगे निवास की जगह आप यहाँ पर आप सेलेट कर सकते हैं अलफ संक्यक हैं तो यह करेंगे नहीं तो घुकर लेगल करते हैं पर उसके बाद आप जो तैयारी का तरीका है, mode of preparation यहां पर select कर लेंगे, आप किस प्रकार से आप study कर रहे हैं, self कर रहे हैं, individual कर रहे हैं, online coaching है, tutorial classes है, तो यहां पर select करेंगे, select करने के पाद क्याप्चा फिल करेंगे, अगला step जो है आपके सामने आधार विवरन, आधार कार्ड की detail जो है ज submit बटन पर click करना होता है, यहां पर आपकी detail और आधार कार्ड की detail से यहां होती है, तो आपका यहां पर first option आपको यहां select कर लेना होता है, और आधान नमबर फिल करके, declaration टिक करते हुए, capture फिल करते हुए, submit and next button पर आपको click करना होता है, यहां पर अपना अधार नमबर डालेंगे, और डिक्सिन टिक करेंगे, और वही जो मैं आपको बताया, आपको अपनाना होता है, यह दिमान लीजिए, आपको बास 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 चांस आधार कार्ड में कोई प्रोब्लम्स आ रही, अपडेट नहीं है, तो यहां पर और भी जो नर्देश हैं, वो दिये गए हैं, इनको आप follow कर सकते हैं, और correction rate में आप अपना अधार कर्ड को भी correction कर सकते हैं, बट बैटर यही रहेगा, कि आप पहले से ही clear कर लें, तो बहु जादा अच्छा रहे यहां पर नीट का जो आपको एक्जाम मिलेगा, question paper medium किस प्रकार से आपको रखना है, किस प्रकार से देना होता है, पर इच्छा center जो है, अपने according state को select करेंगे, और यहां पर आप center को select करेंगे, पिता का जो वेफसाय है, वो यहां select करेंगे, इसी प्रकार से उनकी यूगत है, और ठीक उसी प्रकार से मदर्स का भी, ठीक है, select करते हुए, capture fill करेंगे, और save index number आपको click करना होता है, यहां पर आपकी eligibility open होयाती है, 10th, 11th, 12th का, यहां पर देखे, passing year select कर लेंगे, उसके बाद जो है, यहां पर उत्रे होने का बर्स, ठीक है, उसके बाद यूगता है, schooling इस्तान है, ruler है, इसी परकार आपको जो है, अपना जिला है, school board है, select कर लेना होता है, यहां पर mask fill कर देने होते हैं, roll number, school, college का नाम, pin code, ठीक है, इसी परकार आपको 11th का बर्ना होता है, और इसी परकार आपको 12th का यहां पर fill कर लेना होता है, यहां पर appearing है, तो code automatically appearing का वा 2 या 3 number का code select कर देंगे, कोई problems में आपको नहीं होने वाली है, select करने के बाद जो है, यहां पर अपना marks है, subject fill कर देंगे, उसके बाद जो है, capture fill कर देंगे, स्ट्रीवें नेक्स पर आपको click करना होता है, यहां पर अपना जो है, क्याप जोड़वा है, तो इस परकार option आप click करेंगे, यहां पर emergency content details को fill कर लेते हैं, अगला step जो है, photo, signature, बाएं और दाएं हाथ के अंगुलियों के अंगुटे के निशान, left and right hand, fingers and thumb impression, यहां पर आपको upload करना है, और अस्ताक्चर भी upload करने है, पास postcard size photo को भी यहां पर upload करना है, स्रेंडी प्रवाणा पत्र है, दस्तिन certificate है, और बरतमान पता और अस्ताई पता दस्तावीच upload करें, यहां पर आप अपना मून लुवास upload कर सकते हैं, फानली preview page आ चुका है, preview page को कम से कम दो बार अच्ची से उपर नीचे करके check कर लेंगे, check करने के बाद यहां पर tick करेंगे, tick करने के बाद जो declaration को tick करेंगे, उसको फानल समिस अप्लिकेशन पर आपको click करना होता है, अगला step अब देश सकते हैं यहाँ पर registration और view application form दो चीज़ है यहाँ पर details जो है completed हो चुका यहाँ fees incomplete आ रहा है इसके लिए आपको गया करना है यहाँ your email id यह to be verified इस पर आपको click करेंगे और इसको verify करेंगे तभी यहाँ fees के लिए link activate होगा यदि अभी भी कोई doubt है details में तो यहाँ added application form पर click करके left side activities आप देख रहे हैं dashboard यहाँ पर option आ जाते हैं आप किसी परकाइड detail को आप अपना added modify कर सकते हैं finally सब कुछ हो चुका है आप हमको email id verify करके payment करना होता है यहाँ पर आप अपना change email id को भी change कर सकते हैं देखिए यहाँ पर जैसे मालनी जी email पर OTP verify नहीं हो रहा और registration message भी नहीं आया था आपके पास और आपका email id गलत है तो आप यहाँ चेंज कर सकते हैं कुछ दिरवाद आपका OTP आ जाएगा वहाँ से verify भी आप कर सकते हैं यहाँ से फिर ठीक है तो इस प्रकार हमें change यहाँ नहीं करना फिलाल तो मैंने यहाँ OTP ड बढ़ बढ़ था और अब जो है सही यह विल्कुल OTP real मैंने डाल दिया है पर और इसके वाद हम verify करेंगे यहाँ पर यहाँ देख सकते हैं सक्सेस्वली हो चुका है हॉम पेज पर पहुंचेंगे अब आप देख सकते हैं यहाँ पर पी एक्जामिशन फीस रेट से 1600 पर आपको प्रमिल जाता अधर का दो वहां से किसी भी बैंक आप यूपी आई से या फिर नेट बैंकिंग इसे पेमेंट कर सकते हैं सिंपली माल लिजी हमने जैसे माल लिए लिए पर टिक कर दिया ठीक है यहाँ पर अब देख सकते हैं जो यूपी आई का आप्शन नहीं है बड़ आप अधर नेट बैंकिंग यूज कर सकते हैं अधर बैंक डिविट कार्ड यूज कर सकते हैं आपर ठीक है अब हमने जो है एच्टी एपसी का चूज किया चूंकि एच्टी आप्शन नहीं आ रहा था तो वहीं पर आप्शन मिल जाता है हम द्वारा से लोग इन वहीं है?